बात करेंगे प्याज के बढ़ते दामों की। गाजियाबाद में एक बार फिर से प्याज के दामों ने लोगों को रुला दिया है। प्याज के बढ़ते दामों की वजह से आम आदमी के साथ साथ प्याज के थोक विक्रेता भी परेशान हो रहे हैं। उनका कहना है कि प्याज के बढ़ते दामों को लेकर दुकान पर कोई भी प्याज खरीदने ही नहीं आ रहा। वहीं सब्जी मंडी में दो तरह की प्याज बेची जा रही है, जिसमें एक लाल रंग की है जो कि सौ रुपए किलो है, जबकि दूसरी प्याज जो गुलाबी रंग की है वो एक सौ बीस रुपए प्रति किलो बेची जा रही है। लोगों का कहना है कि प्याज अब उनके खाने से गायब हो गई है। बिना प्याज के लोग सब्जी बनाने को मजबूर हो गए हैं। वहीं कुछ दिन पहले गाजियाबाद के डीएम ने कहा था कि सरकारी विभाग की तरफ से प्याज के आउटलेट खोले जाएंगे, जहां पर सस्ती दरों पर प्याज उपलब्ध कराई जाएगी, लेकिन अब तक भी किसी तरह का आउटलेट प्याज के लिए नहीं खोला गया है।
कम आने की वजह है ये कि माल जो खेतों में से नहीं आ रही है, मंडी पूरा नहीं कर पा रही इनको, और जो मंडी पूरा कर पा रहेंगी तो फिर भाव कम हो जाएंगे इसके। फिलहाल हाँ, फिलहाल एक सौ बीस रुपये किलो है जो गुलाबी प्याज है, और जो नई वाली प्याज लाल वाली आ रही है वो नब्बे रुपये और सौ रुपये किलो है।
अभी एक सौ बीस रुपए किलो है।
और प्रयागराज में प्याज की बढ़ती कीमतों से आम जनता परेशान है। यहां प्याज सौ रुपए प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। प्याज की बढ़ी हुई कीमतों से न सिर्फ आम लोग बल्कि सब्जी विक्रेताओं को भी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं कारोबारियों का कहना है कि दो से तीन हफ्ते के बाद ही प्याज की कीमतें घटने की उम्मीद है। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता मानवेंद्र प्रताप सिंह।
बीते कई महीनों से प्याज की कीमतों में तेजी के बीच आज प्रयागराज की मंडी में प्याज की कीमत पूरे सौ रुपये हो गई, यानी प्रयाग की कीमतों ने, प्याज की कीमतों ने शतक लगा दिया। और आप इस वक्त देख सकते हैं हम प्रयागराज की एक मंडी में मौजूद हैं। पहले तो यहाँ पर प्याज आपको आसानी से दिखाई नहीं दी, देगी। एक तरफ जहां, अम, इस मौसम में तमाम सब्जियों की भरमार दिखाई दे रही है, हरी सब्जियां दिखाई दे रही हैं, अ, तमाम तरह की, त-, त-, तमाम तरह के साग और गोभी और तमाम तरह की सब्जियां हैं, लेकिन इस बीच में प्याज आपको बमुश्किल दिखाई देगी, कुछ चुनु-, चुनिंदा ठेलों पर दिखाई देगी। और जैसा कि यहाँ के जो दुकानदार हैं उनका कहना है कि उनको खुद मंडी से अस्सी रुपये से ज़्यादा की कीमत पर प्याज बिक रही है, इसलिए मिल रही है, इसलिए वो इसे यहाँ पर सौ रुपये की कीमत पर बेचने को मजबूर हैं। और जिस तरह से हमने देखा है बीते तीन महीनों से लगातार प्याज का दाम जो है वो काबू में नहीं आ पाया है। हालांकि तमाम सब्जियों के दाम बढ़े थे, लेकिन धीरे-धीरे उनमें उन पर नियंत्रण हो गया है, लेकिन प्याज की कीमत जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। और तमाम जो यहाँ पर, अ, कस्टमर हैं जो उनको, उनको देख सकते हैं, उनका कहना है कि बड़ी मुश्किल से वो थोड़ी सी प्याज ले रहे हैं। जहाँ पहले वो, अ, पसेरी और किलो के हिसाब से प्याज लेते थे, अब पाव आधा किलो प्याज लेकर के किसी तरह से काम चला रहे हैं, लेकिन मुश्किल होती है बिना प्याज के सब्जी बनाने में। इस लिहाज से जो कीमतें बढ़ रही हैं वो लगातार जारी है। और इतना ही नहीं, जो तमाम जो यहाँ के दुकानदार हैं, जो अड़ाती हैं, उनका कहना है कि आने वाले समय में प्याज की कीमत और बढ़ेगी और एक सौ बीस रुपये तक होगी। हालांकि दूसरी तरफ खबर ये भी है कि सरकार विदेशों से प्याज आयात कर रही है। तो देखना ये होगा कि कुछ समय बाद यहाँ पर प्याज का दाम स्थिर हो पाता है, कम होता है, या जिस तरह से तेज़ी जारी है उस तरह से आगे भी प्याज के दाम ऐसे ही बढ़ते रहेंगे। प्रयागराज से वीडियो जर्नलिस्ट विवेक श्रीवास्तव के साथ मानवेंद्र प्रताप सिंह, News State उत्तर प्रदेश।